Hello friends, welcome back to my YouTube channel. So I hope आप सभी अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। और देखिए, हम आज हमारी शादी की सालगिरह है, एनिवर्सरी है, पूरे छः साल कंप्लीट हो चुके हैं। सो हम बांदकपुर धाम की तरफ़ निकल चुके थे, है ना। और हम ये हर साल ही जाते हैं। हम साल में कभी जाए ना जाएँ, पर अपनी शादी की सालगिरह वाले दिन ज़रूर जाते हैं, है ना। तो बस हम वहीं के लिए निकल चुके थे, मैं, मेरा बेटा और मेरे हस्बैंड, है ना। हम तीनों हर साल हम लोग मम्मी या मतलब किसी न किसी को ले जाते हैं, बड़ी मम्मी या बड़ी दीदी। इस बार हम तीनों ही गए हुए थे, है ना। सो ये हमारी ज़िंदगी की शुरुआत हुई थी यहाँ से, तो मैं यहाँ तो हर साल जाती हूँ, मिसिंग नहीं करती हूँ। सो हम पहुँच चुके थे और देखिए ये प्रसाद लिया हुआ था हमने यहाँ से। यहाँ के जो ये आप गुजिया देख रहे हैं ना, ये बहुत ही फेमस है वहाँ की। और पेड़े, कलाकंद, ये चीज़ें वहाँ की बहुत ही फेमस हैं, है ना। अगर कोई फर्स्ट टाइम जाए तो ये चीज़ें ज़रूर लें। सुबह से हमने प्रसाद लिया हुआ था, नारियल वगैरह, कुछ मिठाइयाँ, माला, फूल, और हम मंदिर पहुँच चुके थे। ये मंदिर का कुछ व्यू था, है ना। और हम लेट हो चुके थे तो हम पीछे वाले गेट से एंटर हुए थे, क्योंकि फिर पट बंद हो जाते, तो हमने सोचा कि जल्दी पहुँच जाएँ और जल्दी दर्शन मिल जाए, पट बंद ना हो पाए। और देखिए मंदिर की सफाई भी, धुलाई भी चल रही हुई है, है ना। और देखिए मंदिर है ना, बहुत बड़े क्षेत्रफल, मतलब मंदिर बहुत ही बड़े जगह में फैला हुआ है क्षेत्रफल में। सो बस यही था जो अभी ये भोलेनाथ जी का मंदिर है और उसके जस्ट सामने जो हमने पहले देखा हुआ था वो माता पार्वती का है। सो देखिए प्रज्ञान जल भर रहा था, सो वो मैंने सोचा वो भीग ना जाए, तो मैं उसे पकड़ने के लिए एकदम से दौड़ी, तो कहीं का वीडियो कहीं आ चुका था, मतलब ब्लर हो चुका था वो, है ना। सो और मैं उसे डिलीट भी नहीं कर पाई थी। और देखिए फिर हमने जल भरा और हम मंदिर की तरफ प्रस्थान हो रहे थे, है ना। तो देखिए ये नंदी भगवान जी बैठे हुए हैं यहाँ पे बीच में। और देखिए और हम मंदिर की ये फर्स्ट गेट है। सो बस यहाँ पे मैं कुछ पिक्स भी निकलवा रही थी, है ना। और जो मैं ये साड़ी पहनी हुई है, मेरे हस्बैंड ने मुझे एनिवर्सरी पे ही गिफ्ट दी हुई है, पूरी कंप्लीट करवा के। सो आप सभी को कैसी लगी सो कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताना। और देखिए जो ये मंदिर का सेकंड गेट है ना, पहले यहाँ से दर्शन होते थे, पर पूनम वाले दिन से।
अंदर से होने लगे तो मैंने किया अरे वाह, नहीं तो अभी तो हम आ रहे थे तो हमें बाहर से ही दर्शन मिल रहे थे कोविड के कारण। और इस बार हमें अंदर से अच्छे और बिल्कुल खाली एक मीनान से हमने बहुत ही अच्छे से दर्शन करे इस बार और हमें बहुत ही अच्छा भी लगा, है ना। इधर दर्शन करने में देखिए पंडित जी वगैरह भी खड़े जब हम दर्शन को गए तो बिल्कुल एकदम खाली मंदिर था। सो हमने बहुत अच्छे से दर्शन करे और बहुत अच्छा लगा हमें, है ना। और ये बम बम बोले जागेश्वर नाथ, है ना। सो ये जो बांदकपुर धाम है, बांदकपुर दमोह से सत्रह अठारह किलोमीटर की दूरी पर है। और जागेश्वर धाम बांदकपुर बहुत ही फ़ेमस जगह है और अच्छी जगह है। हमारी शादी भी यहीं हुई थी तो हम छः साल हर छः साल में साल में एक बार ज़रूर आते हैं यहाँ। हमने लव मैरिज शादी हुई थी तो हम पहले यहाँ आते, यहीं से हुई थी और उसके बाद हमने रिसेप्शन दिया हुआ था। तो हम हर साल यहाँ आते हैं, है ना, मिस नहीं करते हैं। और बस इनकी कृपा है, सो हम पे बनी रहे। हम यही चाहते हैं कि बस सब इन्हीं की कृपा से है, घर में सब सुख शांति रहे, सब अच्छा रहे। और देखिए फिर उसके बाद हमने पूजा करने के बाद ये पंडित जी के आशीर्वाद लिया, पहले इन्होंने लिया, फिर मैंने भी लिया हुआ था। फिर हमने कुछ पिक्स भी खिंचवाए थे यहाँ। फिर देखिए उसके बाद थोड़ी देर बाद ही कितनी भीड़ आ चुकी हुई थी और हमें अच्छे से दर्शन। और ये दान पेटी है तो देखिए बब्बू ने देखते ही साथ मम्मा मुझे पैसे दो। सो देखिए उसने पैसे लेके और बस पैसे डालना स्टार्ट कर दिए थे। उसे बहुत ही अच्छा लगता है और पूजा पाठ का भी वो बड़ा पुजारी है, देख के बहुत ही लीन हो जाता है। सो देखिए ये भगवान इधर पे भी ये भगवान बैठे हुए हैं मंदिर के निकलते ही साथ। और यहाँ पे सभी चीज़ें, और देखिए ये भी बहुत ही सुंदर मंदिर है। मंदिर के बाहर निकलते ही साथ राधा कृष्ण का। और ये यहाँ पे ये अगरबत्ती नारियल वगैरह, क्योंकि आजकल कोई भी मंदिर में अंदर से नहीं मिलता है पूजा पाठ करने, बाहर ही आके आपको करना पड़ता है। सिर्फ माला वगैरह ही अपन भगवान के ऊपर डाल सकते हैं, बाकी वहाँ कुछ भी नहीं मिलता है पूजा करने के हिसाब से। सो बस यही था। और देखिए मंदिर का ये कुछ व्यू है, सो बहुत ही अच्छा और सुंदर मंदिर है। ये माता पार्वती बैठी उसके जस्ट सामने, है ना। सो बस उन्होंने वहीं पे हमने नारियल वगैरह मिठाई जो कुछ पान प्रसाद लिए हुए थे बस। और देखिए ये अगरबत्ती लेके और पूजा कर रहे हैं, मैं भी कर रही हुई हूँ। और मुझे लग रहा था वो किसी को चिपका ना दे वो अगरबत्ती। सो बस मैं वही व्यू के कारण उसके चक्कर में उसे देखना पड़ता है बहुत ही, क्योंकि वो इतना पुजारी बन जाता है तो कहीं का व्यू कहीं आ रहा था। सो उसके लिए प्लीज़ सो सॉरी, है ना। और मैंने भोलेनाथ से सभी के लिए प्रार्थना करी कि भोलेनाथ सब पे ही कृपा अपनी दृष्टि बनाए रखना, सबके घर में सुख समृद्धि लाना, सभी अच्छा रहे, है ना। सो बस यही था। और देखिए फिर हमने अगरबत्ती लगाई और उन्होंने नारियल वगैरह फोड़ा, वहाँ प्रसाद चढ़ाया।
है ना। सो देखिए कुछ यही रहता है और हमें यहाँ के बहुत ही अच्छा भी लगता है और जो आना चाहते तो आ सकते हैं क्योंकि बहुत अच्छी जगह है ये, है ना। और मतलब इधर पे शादी के लिए भी अच्छा खासा पंडाल है, बहुत बड़ी जगह है, मुंडन, रुकने की व्यवस्था मतलब हर चीज़ की व्यवस्था मिलेगी। ऐसा नहीं है जैसे कोई आना चाहता तो आ सकता है, सभी चीज़ें की व्यवस्था है है ना। देखिए नंदी भगवान है ये। और देखिए हमने ये पूजा करी और फिर उसके बाद हम माता पार्वती जी के दर्शन के लिए आ चुके थे अंदर। तो ये माँ पार्वती जी का दर्श मंदिर है। और देखिए कितना सुंदर, कितना प्यारा लग रहा है, कितना ऐसा कि सुकून है यहाँ। और ये हमेशा ऐसा ही सजा रहता है माता पार्वती जी का मंदिर। देखिए कितना सुंदर, कितना प्यारा लग रहा है। यहाँ पे भी आपको जैसे चढ़ाना हो, सिंगार विंगार मैंने भी चढ़ाया हुआ था वहाँ, है ना। और देखिए हम फिर माता पार्वती जी के भी परिक्रम में लगा रहे हैं। सो परिक्रम में लगाने के बाद माँ दुर्गा बैठी हुई हैं, ये शनि महाराज हैं, है ना। मतलब बहुत से भगवान भी बैठे हुए हैं मंदिर में ही। और फिर देखिए ये राम लक्ष्मण और सीता माता हैं, सुधर के भी हमने दर्शन किए हुए थे, है ना। सो बस यही सब था। सो मैंने सोची आप लोगों के साथ मैं ज़रूर शेयर करूँ, है ना, क्योंकि ऐसी जगह हर किसी को नहीं मिलते ऐसे भगवान मतलब इधर आने का मौका जो नहीं आ पाते हैं तो वो कम से कम दूर के लोग घर बैठे ही दर्शन कर सकते हैं, है ना। ये हवन है, यहाँ हवन भी होते हैं, किसी की शादी होती है तो फेरे वगैरह भी पड़ते हैं, है ना। तो बस ये वही था। सो हमने इधर पे भी पान प्रसाद चढ़ाया और उसके बाद ये माँ सरस्वती बैठी हुई हैं, है ना। तो माँ सरस्वती हैं ये, उसके बाद सत्यनारायण भगवान हैं ये, है ना। सो इन सभी के आप, और ये माँ नर्मदा जी हैं, है ना। और ये सोमवार सत्यनारायण भगवान, सोलह सोमवार, जिस जो भी आपको कथा सुननी हो तो ये पंडित जी यहाँ कथा सुनाई जाती है है ना। सो बस यही। और देखिए हमने पंडित जी जो इधर बैठे थे, हमने उनके भी चरण स्पर्श किए। और देखिए उसके बाद ये जो कुछ दुकानें लगी हुई थी मंदिर के बाहर, ये पीछे वाला गेट है। सो हम दर्शन करके आ भी चुके थे, है ना। और ये पान प्रसाद मिलता है यहाँ, सभी चीज़ें, और काफ़ी अच्छा भी लगता है। और हल्का फुल्का सा मेला टाइप का भी भरा रहता है, जैसे सिंगार कुछ भी, ये सिंदूर वगैरह, ये सब चीज़ों की दुकान भी लगी रहती है यहाँ, और अच्छा लगता है। तो आप सभी को मेरा वीडियो कैसा लगा, है ना, सो प्लीज़ कमेंट्स में बताना। Bye bye.